हाई, तो जंदकी की गणित के बारे में मैं आज कुछ सोच रही थी तो मैंने जाना कि यार जंदकी की गणित ना इतनी भी मुश्किल नहीं है जितना हम उसे सोच लेते हैं अब होता क्या है? कि हर सवाल का जवाब हमारे पास होता है लेकिन उस सवाल को सोचने में, सॉल्व करने में हम कुछ प्लस, माइनस, डिवाइडेशन और मल्टिप्लाय लगा देते हैं फिर वो सवाल हो जाता है, कॉम्प्लिकेटेट अब सवाल कॉम्प्लिकेट हो गया, तो जाहिर से बात है उसे सॉल्व करने में थोड़ी सो मुश्किल होगी अब उस मुश्किल सवाल को हम स्किप कर देते हैं और नेक्स्ट चैप्टर में पहुच जाते हैं जिन्दकी के और पर वो जो अधूरा चूटा हुआ सवाल है न वो आगे कभी जाकर हमें बड़ा परिशान करता है तो देखो सीधी सी बात यह है कि जिन्दकी के हर सवाल का जवाब हमारे पास है तो अपनी सोच में प्लस माइनस डिवाइड मल्टिप्लाय ना लगा कर सिर्फ उस सवाल के जवाब को सूचो और इंप्लिमेंट करो क्योंकि जो प्लस माइनस डिवाइडिशन मल्टिप्लाय लगा देते हैं न चब हम तो सवाल कॉंप्लिकेट बन जाता है और फिर दोश जुन्दकी को दे देते हैं हम कि अरे यह क्या हो गया तो भही ऐसा नहीं है हमें नहीं करना चेह है सवालो को सवाल ही रहने दो उसे बवाल मत बनाओ समझे